दोस्तो स्वागत हमारी यूट्यूब चैनल में आपका दोस्तो आज इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे आपको बताएंगे गुजरात इस्टेड रोड ट्रांसपोर्ड कार्पूरेशन की बस टिकट कैसे बुक करते हैं अपने मुबाइल फोन से वह इस वीडियो में आ रही है दोस्तो GSRTC बस टिकट बुक करने के लिए सबसे पहले तो आप गुगल पर सर्च कर लीजे रेड बस red bus search करने के बाद red bus की official link पर click कर लिजे click करने के बाद आपके सामने इसा interface देखने को मिलेगा अब यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है आपको नीचे की side आ जाना है आप नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा prefer to travel on RTC buses यहाँ पर देख सकते हो महरास्टर गौर्मेंट की bus ticket बुक करने का option पहला वाला दिया हुआ उसके बाजू में लिखा हुआ है GSRTC उसके उपर आपको click कर लेना है click करने के बाद आपके सामने एक नया page open ओकर आजाएगा आप यहाँ पर from में देख सकते हो from लिखा हुआ यहाँ पर आपको कहा से travel start करने तो उस जगा का नाम आपको डाल ले रहा है तो मैं यहाँ से डाल लूँगा मैं यहाँ पर डालूँगा वाड उद्रा मैं वाड उद्रा से जाओंगा keyword या तो मैं यहाँ पर keyword या डाल लूँगा आप भी अपने हिसाब से डाल लीजे उसके बाद date सेलेक कर लेना है आपको जिस भी date पर आपको जाना है तो मैं हूँगा 31 अक्تूबर के रोज तुम्हें आपर टूंग करने के बाद सर्ज बसिस पर किलिक करोंगा किलिक करने के बास आप ऑगी इसी तरीके से किजिए किलिक करने के बास आपके सामने नहीं पफिछ आजेगा अब यहाँ सकते हो आपको अलग-अलग टाइमिंग के साफ से बस देखने को मिलेगे सीलीपर नौन एसी सीलीपर यहां पर आपको एसी सीलीपर सीटर सब देखने को मिल जाएगी अब यहां पर आपको देख लेना है कौन से टाइम पर जाना है और किस में आपको जाना है यहां पर सीट आवेलेबल कितनी है वो भी बता देगा देख सकते हो फास्ट वाली जो है मौर्णिंग में चाथ बच खे 50 मिनट की है इसमें देख सकते हो 1730 में घंट revenue कि पूरा चुल करणGuill इस्टेंट है पुरा कुछ दिया हुआ है आपको पढ़ लेना है पढ़ने के बाद आपको क्लिक कर लेना है जिस भी टैम पर आपको जाना है मैं यहाँ पर फास्ट आला ही क्लिक कर लूँगा मैं वीडियो बना रहा हूं इसलिए मैं फास्ट आले पर क्लिक कर लूँगा आपको कहा से बैठना है देख सकते हो वहां का नाम आप select कर सकते हो मैं यहाँ पर select कर लिया हूँ अब देख सकते हो यहाँ पर dropping point तो दिया हुआ है उसके बात continue के उपर click कर लेना अगर आपको dropping point में भी option देता है तो आप देख लीजिए आपको कहा पर उतरना है आप सिलेक्ट कर सकते हो आप GSRTC की Official साइट से भी बुक कर सकते हो और यहां से भी बुक कर सकते हो अब यहां पर देख सकते हो जो pink color की रहेगी वो female रहेगी और जिस पर gray color दिया हुआ है वो already booked है याद रखिए तो मैं यहाँ पर एक seat लिया हूँ उसके बाद दूसरा seat भी ले लिया हूँ देख सकते हूँ यहाँ पर दो seat मैं लिया हूँ 262 रुपे यहाँ पर बता रहे है पांच नंबर 6 नंबर की seat है आप भी अपने हिसाब से seat से लेक कर लिए आपको कौन सी seat चाहिए उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है फिल पैसेंजर डिटील के उपर किलिक करने के बाद आपके सामने के नहीं पर आजाएगा अब यहाँ पर देख सकते हो सबसे पहले तो आपको अपना email एडी यहाँ पर डाल लेना है इमेल एड़ी डालने के बाद आपको यहाँ पर मुबाइल नमबर डालेना है आपका जो भी मुबाइल नमबर है उसके बाद आपको वाटसप पर डीटेल चाहिए नहीं चाहिए यहाँ पर आउन आउफ आप कर सकते हो अब यहाँ पर देख सकते हो मैं वाटसप पर डीटेल नहीं लेना चाता तो मैं यहाँ पर आफ कर दूंगा उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो नाम डालेना है पैसेंजर का जो भी नाम है आजार कारड़ पर देख कर नाम डालिए जाद अच्छा होगा उसके बाद male female जो भी हो वो select कीजिए age select कर लीजे जो भी है उसके बाद second number का अगर आप दो sit book की हो तो उनकी भी detail भरना पड़ेगी अगर तीन की हो चार की हो पांच की हो तो उनकी सब की आपको detail भरना पड़ेगी और आप single हो तो आप इतनी detail भरिए उसके बाद आप आगे देख सकते हो मैं जिसा की वीडियो में बता रहा हूँ मैं second number की detail भर लेता हूँ passenger की उसके बाद male female जो भी है मैं यहाँ पर select कर लिया हूँ उसके बाद age डाल लिया हूँ उसके बाद अगर आपके पास gst detail हो गएरा number हो गएरा तो यहाँ पर आप डाल कर benefit ले सकते हो नहीं है तो फिर छोड़ दीजिए cut कर दीजिए उसको last में देख सकते हो process का button दिया हूँ रेड कलर का उसके उपर आपको click कर लेना है click करने के बाद आपके सामने थोड़ा सा रुख जाना है उसके बाद एक नया page open होकर आ जाएगा अब यहाँ पर देख सकते हो अगर आपके पास detail देखने को मिल रही है वह पहले पढ़ लीजिए सब कुछ पूरा detail देख लीजिए view detail पर click करके यहाँ पर जो है कर सकते हो कोपन कोट डाल दीजिए अगर आपके पास है तो डाल दीजिए नहीं है तो छोड़ दीजिए उसके बाद यहाँ पर आज आएगे नीचे आपको payment का option देखने को मिल रहा है credit card debit card गूगल पे net banking अगरा से आप payment कर सकते हो तो मैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा simple जो option है गूगल पे का उसके उपर मैं click कर लूँगा click करने के बाद यहाँ पर pay now का बटन दिया हूँ रेट कलर का उसके उपर click कर लूँगा इसी तरह के सामने देख सकते हो गूगल पर open हो जाएगा अब यहाँ पर देख सकते हो amount total आ गई है यहाँ पर pay का बटन दिया click करने के बाद आपको अपना UPI pin डाल लेना है डालने के बाद आपकी bank's amount कड हो जाएगा आपका ticket confirm book हो जाएगा आप जो भी select कियो यहाँ से आप बैठोगे जिस station का नाम select कियो जिस area का आप नाम select कियो उस जगह जाएगे बस आएगी आप बैडियो उस number की seat पर जो number की seat प तो मैं डेरिक जाओंगा पांचे नंबर की seat पर डेरिक बैठ जाओंगा सिफ और सिफ कुछ नहीं करना है मोबाइल में सिफ टिकट की डीटेल बता देना है और अपना जो travel वुक कर लेना है जो भी यह आप भी इसी तरीके से कर सकते हो दोस्तों आज की वीडियो में इतना